दोस्तों, आप कोई भी sim कार्ड यूज़ करते हैं, वोडाफोन वोडाफोन आइडिया या जियो या एयरटेल, तो उसमें से अगर मान लीजिए कि आप अपने sim कार्ड को BSNL में पोर्ट कराना चाहते हैं या कोई भी sim कार्ड को दूसरे sim कार्ड में पोर्ट कराना चाहते हैं, तो मैं पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन वीडियो में दूंगा कि कैसे आप अपने sim कार्ड को BSNL sim card में पोर्ट करा सकते हैं। ठीक है, तो अगर आप मान लीजिए कि एयरटेल यूज़र हैं या जियो यूज़र हैं या वोडाफोन आइडिया यूज़र हैं, तो आप बहुत आसानी से अपने sim कार्ड को पोर्ट करा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, पोर्ट कराने के लिए आपके पास क्या-क्या होना चाहिए वो भी मैं वीडियो में बता दूंगा। तो दोस्तों, आप अपने sim कार्ड को अगर पोर्ट कराना चाहते हैं, क्योंकि तीन जुलाई के बाद से वोडाफोन आइडिया, जियो और एयरटेल का रिचार्ज प्लान 20 से 25 परसेंट इंक्रीज़ हो चुका है, तो बहुत यूज़र स्विच कर रहे हैं BSNL. तो दोस्तों, अगर आप भी अपने जियो या एयरटेल या वोडाफोन आइडिया sim को पोर्ट कराना चाहते हैं या किसी भी sim में पोर्ट कराना चाहते हैं तो बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो सबसे पहला है एक स्टेप दोस्तों, सबसे पहली चीज़ है कि आपका जो भी sim को किसी sim में अगर आपको पोर्ट कराना है तो उस sim में आपका रिचार्ज होना ज़रूरी है। रिचार्ज मान लीजिए कि दो दिन पहले, मान लीजिए बीस तारीख को रिचार्ज ख़त्म होने वाला है, तो आप अट्ठारह तारीख को ये कर लीजिएगा। यहाँ पे जो मैं बता रहा हूँ, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के मैसेज में जाना है। मैसेज में जाने के बाद यहाँ पे वन नाइन डबल ज़ीरो पे मैसेज कर देना है। मैसेज क्या करना है, तो यहाँ पे लिखना है P O R T capital letter में, फिर स्पेस देना है, फिर आपको अपना फ़ोन नंबर डाल देना। फ़ोन नंबर दस अंकों का डाल दीजिएगा। तो जो भी sim को आप पोर्ट कराना चाहते हैं वो नंबर दे दीजिएगा और उसी नंबर से आप मैसेज कीजिएगा। ठीक है, तो आपके पास आएगा वन नाइन ज़ीरो वन से एक मैसेज। मैसेज में आएगा आपका पोर्ट नंबर, ठीक है, यूपीसी पोर्ट नंबर। आपको ये पोर्ट नंबर किसी के साथ शेयर नहीं करना है, क्योंकि ये पोर्ट नंबर से आपके नंबर से कोई भी sim निकाल सकता है। तो ये सीक्रेट रखिएगा। जब भी आप अपना नया sim लेने जाइएगा कोई भी BSNL का नज़दीकी कोई भी दुकान पे या तो BSNL ऑफिस में, तो आप वहाँ पे जाके ये शेयर कीजिएगा पोर्ट नंबर और वहाँ से आपको नया sim कार्ड इश्यू हो जाएगा, पोर्ट हो जाएगा। ठीक है, पोर्ट होने के लिए दोस्तों ये सबसे पहला तो ये पोर्ट नंबर चाहिए और ये पोर्ट नंबर जब भी मैसेज आएगा वो तीन दिन तक आपका वैलिड रहेगा, मतलब तीन दिन तक आप वो मैसेज का यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए कोई आपको काम आ गया तो आप तुरंत नहीं भी जाइएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, तीन दिन आपको ये समय मिलेगा। ठीक है, तो फिर उसके बाद सबसे पहले तो यहाँ पे वन नाइन डबल ज़ीरो पे आपको P O R T space दे के फिर फ़ोन नंबर दे के आपको मैसेज कर देना है। फिर यहाँ पे देख सकते हैं वन नाइन ज़ीरो वन से आपको एक मिनट के बाद ये मैसेज आएगा, रिप्लाई आएगा। रिप्लाई में आपका आएगा यूपीसी पोर्ट नंबर। पोर्ट नंबर लेके आपको जाना है, आधार कार्ड लेके जाना है। ठीक है, तो फिर उसके बाद वहाँ पे जाइएगा तो आपको अपना सीधा बोलना है, जो भी sim में आपको अपना sim port कराना है वहाँ पे जाके बोलिएगा। फिर उसके बाद वो आपकी फ़ोटो खींचेंगे, फिर उसके बाद आपका आधार नंबर देंगे, बाकी आपका एड्रेस वेड्रेस मेंटेन करेंगे। आपको सौ रुपया लगेगा, पचास से सौ के बीच में अगर आप BSNL sim में कन्वर्ट करना चाहते हैं, पोर्ट करना चाहते हैं तो पचास से सौ रुपये के बीच में लगेगा।
देता
तो वो जो sim कार्ड आपको मिलेगा वो पचास से सौ रुपये के बीच में मिलेगा। आपको आधार कार्ड चाहिए और पोर्ट नंबर चाहिए और उसके बाद दो से तीन घंटे के अंदर वो sim कार्ड चालू हो जाएगा। सौ रुपया जो भी लगेगा, पचास या सौ या साठ रुपया, सत्तर रुपया जो भी लगेगा आपका, तो उसके साथ साथ आपको रिचार्ज प्लान भी मिलेगा। मतलब उसका आपको रिचार्ज वो फ्री में करेगा, आपको दो महीना आपको रिचार्ज मिलेगा दो जी बी पर डे के हिसाब से, ठीक है। तो वो व्यर्थ नहीं जाएगा क्योंकि वो पैसा आप जब पे कीजिएगा तो उसका फ़ोन में आपके रिचार्ज प्लान आ जाएगा, ठीक है। वो आप यूज़ कर सकते हैं।
कहीं कहीं
कोई कोई शहरों में डेढ़ महीना चल रहा है, कोई कोई शहरों में दो महीना चल रहा है, तो वहाँ पर आप कंफर्म कर लीजिएगा कि क्या रिचार्ज है अभी, पोर्ट करने से क्या आपको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। फिर उसके बाद मैं कुछ रिचार्ज प्लान बता देता हूँ BSNL sim का। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कुछ रिचार्ज प्लान जो BSNL sim का है, दो सौ इक्यावन का है, दो सौ निन्यानवे का है, तीन सौ नाइन, थ्री हंड्रेड नाइन्टी एट का है। फिर उसके बाद देख सकते हैं पाँच सौ निन्यानवे का जो रिचार्ज प्लान है, तीन जी बी पर डे मिलेगा, प्लस तीन जी बी ख़त्म हो जाता है तो तीन जी बी आपको फ्री मिलेगा ये, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सब में यहाँ पे थ्री जी बी फ्री आपको मिल रहा है, ठीक है, कोई भी रिचार्ज प्लान ले रहे हैं तो। फिर इसके बाद छः सौ छियासठ रुपये का है, फिर दो जी बी पर डे मिलेगा आपको एक सौ पाँच दिनों के लिए यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर रिकमेंड जो है यहाँ पे देख लीजिएगा। फिर उसके बाद देख सकते हैं रिकमेंड में अगर आप एक साल का रिचार्ज कराते हैं BSNL का, अगर रिकमेंड में जाइएगा तो एक साल का अगर आप रिचार्ज कराते हैं BSNL का तो आपको दो हज़ार रुपये में आपको मिलेगा साठ छः सौ जी बी, दो हज़ार रुपये में मिलेगा आपको छः सौ जी बी, तीन सौ पैंसठ दिनों के लिए अनलिमिटेड कॉल भी मिलेगा, ठीक है।
दोस्तों।
तो आप यहाँ पे जो भी रिचार्ज प्लान आपको पसंद आता है बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल Techno Greedy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.